Ravish Kumar एक बार फिर एक्सपोज हो गए हैं कि वो किस तरह से propaganda फैलाते हैं। Ravish Kumar हमेशा से एक खास एजेंडे के तहत काम करते हैं, लेकिन इस बार उन्हें ऐसा करारा जवाब मिला कि वो सोचने पर मजबूर हो गए होंगे। Ravish Kumar पत्रकारिता का ऐसा नाम जो अब agenda फैलाने वाला बनकर रह गया है। Ravish को जब से NDTV से बाहर का रास्ता दिखाया है, तब से लगता है Ravish Kumar बौरा गए हैं। Ravish Kumar अब बस propaganda फैलाने की मशीन बनकर रह गए हैं। वो अपने आकाओं के आदेश पर देश की परेशानी के खिलाफ लोगों के मन में भ्रम फैलाने का काम कर रहे हैं। Ravish Kumar को ऐसा लगता है कि वो ऐसा करके देश के लोगों के मन में जगह बना पाएंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। Ravish Kumar ऐसा करने के चक्कर में अपनी हर जगह फजीहत करवा लेते हैं। ऐसा फिर से हो गया है। क्या है खबर पूरी बताते हैं आपको। राइफल शूटर Tara Shahdev ने Ravish Kumar के propaganda का तगड़ा जवाब दिया है। बता दें कि Tara Shahdev जबरन धर्म परिवर्तन, यौन उत्पीड़न और दहेज प्रताड़ना की शिकार रही है। रकीबुल ने उन्हें फंसाकर उनके साथ लव जिहाद की घटना को अंजाम दिया था। इस मामले में रकीबुल को रांची स्थित सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा भी सुनाई थी। झारखंड उच्च न्यायालय का तत्कालीन रजिस्ट्रार मुश्ताक अहमद को भी 15 वर्ष की सजा सुनाई गई थी। पहले NDTV में रहे यूट्यूबर Ravish Kumar ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक तस्वीर शेयर की, जिसमें उन्होंने अपने हाथ में लव जिहाद एंड अदर फिक्शंस नामक एक पुस्तक ले रखी है। उन्होंने किताब का प्रचार करते हुए लिखा कि प्रगति मैदान में आयोजित पुस्तक मेले में इसके तीनों लेखक मौजूद रहेंगे और इस पर चर्चा होगी। Ravish Kumar ने लव जिहाद को मनगढ़ंत बताने वाली किताब का प्रमोशन किया। इस पर उन्हें जवाब देते हुए Tara Shahdev ने लिखा कि रकीबुल जैसे जिहादी, जिसने मुझे धर्म परिवर्तन और लव जिहाद के लिए जो शारीरिक और मानसिक प्रताड़नाएं दी, मैं उस समय समझ नहीं पाई थी कि वो हैवानियत करने की हिम्मत उसमें कहाँ से आई, लेकिन आज समझ आया कि वो हिम्मत उन जैसे लोगों को आप जैसे लोग ही देते हैं। Tara Shahdev खुद लव जिहाद की पीड़िता रही हैं, ऐसे में इसे काल्पनिक बताया जाना उन्हें बर्दाश्त नहीं हुआ और उन्होंने Ravish Kumar को करारा जवाब दे दिया। बता दें कि Tara Shahdev को रकीबुल हसन ने रंजीत कोहली बनाकर फांसा था और इस साजिश में उसकी अम्मी कौशल रानी भी शामिल थे। उसे भी 10 वर्ष की सजा सीबीआई की विशेष अदालत ने सुनाई थी। 2014 में ही ये मामला प्रकाश में आया था और 2015 में हाईकोर्ट के आदेश पर सीबीआई ने जांच शुरू की। तो देखा आपने कैसे राइफल शूटर Tara Shahdev ने Ravish Kumar के propaganda का तगड़ा जवाब दिया है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।